नमस्कार किसान एवं बागवान भाइयों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब बढ़िया और स्वस्थ होंगे। तो आप देख रहे हैं वीडियो में हम गड्ढे तैयार कर रहे हैं। दरअसल ये पुरानी वीडियो है जब हम गड्ढे तैयार कर रहे थे। पेड़ लगाने से मैक्सिमम आपको एक मंथ पहले गड्ढे तैयार करने चाहिए ताकि हमारे सूरज की जो रोशनी है हमारे गड्ढे के फंगस को मार सके। तो हमने ये गड्ढे एक मंथ पहले किए थे। आइए अब पूरी विस्तृत जानकारी देते हैं। तो आइए किसान एवं बागबान भाइयों, हम पौधे लगाने की प्रक्रिया को शुरू करते हैं। तो ये आप गड्ढा देख रहे हैं, तो इसमें मैं एप्पल वैरायटी किंग रॉट जो है उसका पेड़ लगा रहा हूँ। तो इससे मैंने एक दिन पहले पेड़ लगाने से इसमें मैंने 10 लीटर पानी के साथ मिट्टी को इसमें डाल दिया था। उसमें मैंने काउडंग मिक्स किया था मिट्टी में, तो फिर एक दिन पहले इसमें डाल दिया था। तो आज भी देख रहे हैं आप इसमें नमी है, तो मैं अपना पौधा ले रहा हूँ। तो आप मेरा पौधा जो देख रहे हैं, तो इसमें जो रूट्स आई थी नर्सरी से ये डिफेक्टेड थी, तो कटी फटी थी, टूटी हुई थी, तो मैंने कैंची से काट कर इन्हें फिर से रिवाइव किया और अब मैं पौधे को इंसर्ट कर रहा हूँ। ठीक है, तो पौधा मैंने सीधा खड़ा कर दिया है। और पास जो मिट्टी का ढेर आप देख रहे हैं, तो इसमें मैंने मिट्टी के साथ कौडंक गो गोबर को मिक्स कर दिया है। अब मैं इसको इसमें डालूंगा पेड़ में, ठीक है, गड्ढे को फुल करूंगा, ठीक है, मिट्टी से। तो फिर मैं डाल रहा हूँ इसको। तो इसमें जो आप ये घास जैसा देख रहे हैं, तो ये दरअसल गेहूं मैंने इधर बीजा हुआ है इस खेत में। तो काउडंग मिक्सअप करते समय उखड़ गए हैं मेरे गेहूं के छोटे-छोटे पौधे, ठीक है।
इसमें एक बात और भी होती है कि जब मैंने पौधा लगाया था तो मैंने इसको लगाने से पहले एक कीटनाशक का घोल तैयार किया था, उसमें डुबोया हुआ था।
तो इसमें जो ये छोटे-छोटे पत्थर के कण आते हैं, तो ये हमने निकालने होते हैं। अब मैं मिट्टी डाल रहा हूँ और जो मिट्टी मेरे इधर थी वो तो पूरी हो गई।
आप चाहे तो जड़ों को तैयार करने के लिए इसमें रूट डिपल्पिंग हार्मोन भी डाल सकते हैं।
अब मुझे जो मिट्टी ये साइड के कोने-कोने है जो गड्ढे के, ठीक है, तो ये क्या होता है कि बहुत ही फर्टिलाइज होते हैं, उपजाऊ होते हैं, ठीक है। इसमें क्या करते हैं हम समय समय पर गेहूं के लिए गोबर डालते हैं। जैसे साल में 2-3 फसलें उगाते हैं तो उसमें गोबर उसमें डालते हैं, तो फिर कहीं ना कहीं उर्वरक जैसे खादें वगैरह कुछ और भी इसमें पड़ता है, तो ये मिट्टी काफ़ी उपजाऊ होती है। तो इस मिट्टी को मैं नीचे डालूंगा ताकि मेरा जो ये पौधा है अच्छी ग्रोथ ले, ठीक है। तो अब हो गया है, पौधा पूरा मिट्टी से भर दिया है मैंने, ठीक है। अब जो काम बचता है कि ऊपर मिट्टी को अच्छी तरह से लाऊं। और इधर आपने एक ध्यान रखना होता है कि जो पेड़ आपका है इसमें जो ग्राफ्टिंग पॉइंट, जो ग्राफ्टिंग की गई है वो कहाँ गया। जो मुझे लगता है कि मेरा ग्राफ्टिंग पॉइंट नीचे चला गया तो मैं इसको ऊपर खींचूंगा इस तरह से, ठीक है। ग्राफ्टिंग पॉइंट मिट्टी से 3 से 4 इंच ऊपर रहना चाहिए ताकि ना सड़न पैदा हो, ना अनवांटेड शूट्स आए और आपके पौधों को जो कमज़ोर करे, ठीक है। अब देखिए मेरा ग्राफ्टिंग पॉइंट ठीक ऊपर आ गया है, तीन, तीन इंच कम से कम ज़मीन से, ठीक है। अब जो ऊपर पौधा खींचा मैंने, इसका एक और फ़ायदा भी ये है कि जो हमारी जड़ें नीचे थी पहले इधर उधर जा रही थी, ऊपर खींचने के पश्चात क्या हुआ कि हमारी जड़ें सीधी नीचे गई, जो कि आगे भी नीचे जाएगी। अब इंटरलॉकिंग भी बहुत ज़रूरी होती है एक पेड़ को eighty to ninety percent revive करने के लिए, ठीक है।
तो ये भी वो पौधा है, ठीक है।
तो यह हमारा पौधा है जो मैंने तैयार कर लिया है, ठीक है।
वो पौधा है, ठीक है, जिसको मैंने किया है
अब आप देख रहे हैं कि इसमें जो ब्रांचेस का गैप है वो कुछ अच्छा नहीं है, पर मेरे लिए अच्छा है, मैं इसको ऐसा ही रखूँगा।
अब यहाँ कि।
मैंने हेडबैक ऊँचा दिया है ताकि नीचे की जो सारी आँखें हैं कोई कोई स्प्राउट हो सके, ठीक है। तो अगर आप अच्छा गैप देना चाहें तो आप इन दो में से एक टहनी को रिमूव कर सकते हैं, पर मैं नहीं करूँगा क्योंकि मुझे थोड़ा जल्दी से क्रॉप लेना है, ठीक है दोस्तों। तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो देन लाइक शेयर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। और हमें भी अगर कोई और जानकारी देना चाहेंगे तो ज़रूर हमें दें। तो ये आप पेड़ देख रहे हैं, ये गाला वैरायटी का जो पॉलिनेटर का काम करेगा। आप शायद देख रहे हैं कि इसमें अल्टीमा गाला लिखा हुआ है, ठीक है। और भी मैं इधर गड्ढे किए हुए हैं मैंने, तो फिर इधर भी मैं पेड़ लगा रहा हूँ इसके बाद, ठीक है। अभी प्रोसेस चला हुआ है। और यह जो है डार्क वेरन गाला है जो कि ग्रीवा नर्सरी से लाया है इटली से, ठीक है। और <clears throat> अब क्या है कि ठीक है दोस्तों।